हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल CivilMantraa में। आइए देखते हैं आज का हमारा क्वेश्चन क्या है। In order to form a stream of bubbles, air is introduced through a nozzle into a tank of water at 20 degree centigrade. मतलब दोस्तों हमको क्या करना था, एक bubbles हमको फायर करने थे, उसकी स्ट्रीम्स जो हमारे फुहारे बोल सकते हैं, फवारे बोल सकते हैं, उसको हमको bubbles के रूप में हमको फार्म करना था। हमने क्या किया, उसमें एक नोजल को के द्वारा इसको बनाने की कोशिश की, जो वाटर टेम्परेचर था वहाँ बोला गया 20 डिग्री सेंटीग्रेड है। If the process requires three M M diameter bubbles, nozzle जो हमारा है, if the process requires तो three M M diameter bubbles to be formed, by how much air pressure at the nozzle must exceed what of the surrounding water. मतलब कि हमको जो surrounding water के अंदर जो surrounding water है उसके लिए हमको एयर नोजल में कितना air pressure हमको उसमें डालना पड़ेगा ताकि हमारा थ्री एम एम का वाटर जो डायमीटर बबल है वो हमको फार्म हो सके। ये हमको पूछा गया था। एक क्वेश्चन ये हमारा बनता है। फिर और पूछा गया, what would be the absolute pressure inside the bubble if the surrounding water is at 100.93 kilonewton per metre square. यहाँ बोला गया take the surface tension of water at 20 degree centigrade equal to 0.0735। तो यहाँ पे हम एक चीज़ समझ सकते हैं, यहाँ पे हमको क्या बोला गया, यहाँ पे डायमीटर दिया हुआ है, उसको हमारा दिया है थ्री एम एम, तो इसको हम लिख सकते हैं three into ten to power minus three metre. Surface tension दिया है, सिग्मा किसका दिया दोस्तों, वाटर के यहाँ दिया sigma W at 20 degree centigrade कितना है यहाँ पे 0.0735 न्यूटन पर मीटर। हमको क्या निकालना है यहाँ पे देख सकते हैं आप, the air pressure at the nozzle nozzle must exceed that of the surrounding water pressure. मतलब कि हमारा जो नोजल प्रेशर में surrounding water जो हमारा है उससे कितना ज़्यादा हमारा प्रेशर यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे मतलब कि हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर हमको नहीं निकालना है, केवल कितना ज़्यादा है वो हमको यहाँ पे निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे केवल सिंपली फार्मूला अप्लाई करेंगे, पी इक्वल टू, क्योंकि वाटर केस है तो यहाँ पे हम रखेंगे फोर सिग्मा अपान डी। तो फोर हमारा क्या है, फोर है, सिग्मा हमारा क्या है, surface tension zero point zero seven three five, seven zero point zero seven three five divided by diameter. Diameter कितना है सर साथियों, देखें three into ten power minus three. आइए हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये हमारा आ जाता है हमारा 98 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। आइए हम और बात करते हैं। अगला क्या पूछा गया था, यदि हमारा जो surrounding water का प्रेशर है, एब्सोल्यूट surrounding water का जो प्रेशर है वो है 100.3 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर पर, तो हमारा एब्सोल्यूट प्रेशर कितना होगा। तो हमको निकालना है P A B S, P absolute pressure हमको निकालना है। तो ये हमारा हो जाएगा जो प्रेशर हमने निकाला प्लस एटमॉस्फेरिक प्रेशर हमको यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। तो ये हमारा क्या हो जाएगा 98। अब दोस्तों यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये किस में दिया है यहाँ पे किलो न्यूटन पर मीटर में, तो इसको हम किलो न्यूटन पर मीटर में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, 98 multiply by ten to power minus three kilo newton per metre square, इसको हम यहाँ पे ये लिख सकते हैं। तो आगे करें तो यहाँ पे हो जाएगा 98 into ten power minus three kilo newton per metre square plus ये हमको कितना दिया 100.3 kilo newton per metre square. जब हम इसको ऐड करेंगे साथियों तो हमारा ये ऐसे बहुत करें तो ये हमारा हो जाएगा zero point zero nine eight plus 100.3 और इसको ऐड करने पर हमारा हो जाएगा 100.398 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ये हमारा क्या आया तो साथियों, पी एब्सोल्यूट प्रेशर आया। तो ये दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इस प्रकार हम यहाँ पे निकालते हैं। साथ ही ये क्वेश्चन हमारा इस प्रकार सॉल्व हुआ। यदि आपके पास भी कोई क्वेश्चन हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से आप हमारे पास भेज सकते हैं और हम पूरी कोशिश करेंगे आपको वीडियो सोल्यूशन प्रोवाइड करवाने की। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।